कुछ लोग बचपन से ही शैतान होते हैं और अपनी शैतानियों की वजह से वह लोगों को परेशान करते हैं और बहुत सारे ऐसे कांड कर बैठते हैं कि लोग भी देखकर दांतों तले उंगलियां दबाकर रह जाते हैं। महिला एसडीएम के साथ कंडक्टर करता था, बनाता था संबंध और फिर जब नहीं झेल पाई, फिर एक दिन हुआ कुछ ऐसा कांड, यहाँ पर हो जाती है एक निर्मम तरीके से हत्या। आखिर क्या हुआ था इस केस के अंदर, पूरी सच्चाई यहाँ पर जानने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना Madhya Pradesh के जिला dhindhora के सपेरा कस्बा की है। सपेरा कस्बा के अंदर एक निशा नाम की महिला रहती है जिसकी उम्र बावन साल है और वह एसडीएम है। उसके पति का नाम मनीष शर्मा है जो कि पैंतालीस साल का है और वह पांचवी फेल है। दोनों पति पत्नी साथ रह रहे होते हैं। अभी तक इनके बीच में कोई दिक्कत नहीं है। अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को जब पति दोपहर को अपने घर आता है तो घर आकर देखता है कि जो उसकी पत्नी निशा है वह बेड पर औंधे मुंह पड़ी है और वह उसको हिलाकर देखता है तो वह बोल नहीं रही है और उसको लगता है कि यह बेहोश है। वह अब उसके ड्राइवर के पास फ़ोन करता है। निशा क्योंकि एसडीएम थी तो उसका एक ड्राइवर था। ड्राइवर को आने में कुछ देर हो जाती है। ड्राइवर से कहता है कि तुम्हारी मैडम बीमार है, इसको कुछ हो गया है, जल्दी आओ। ड्राइवर आता है, निशा को वह गाड़ी में डालते हैं और उसको हॉस्पिटल ले जाते हैं। हॉस्पिटल में डॉक्टर उसका चेकअप करता है, उसका ट्रीटमेंट करने की कोशिश करता है, लेकिन डॉक्टर को पता चलता है कि यह तो कई घंटों पहले मर चुकी है। अब डॉक्टर यह सोच रहा था कि इसके पति ने कहा कि यह बेहोश हो गई है, इसको होश में लाइए, लेकिन यह तो कई घंटे पहले मर चुकी है। तो डॉक्टर को कुछ दाल में काला लगता है तो वह पुलिस को वहां पर बुला लेता है। अब दोस्तों पुलिस यहाँ पर एसपी अखिलेश पांडे यहाँ पर पहुँचते हैं और फिर उससे पूछते हैं कि आखिर क्या माजरा है, इसकी मौत तो पहले हो चुकी थी और तुमने डॉक्टर से आकर कहा कि यह तो बेहोश हो गई है, आप इसका इलाज करिए। तो यहाँ पर जो पति होता है मनीष शर्मा, वह पुलिस को बताता है कि कल इनका उपवास था और उपवास में खाली पेट था और आज इन्होंने खाली पेट अमरूद खा लिए थे, अमरूद की वजह से इनकी तबीयत खराब हुई है और उसी की वजह से मौत हुई है। जब यह बात वह पुलिस के सामने बता रहा था तो पुलिस भी इतनी पागल नहीं है, समझ जाते हैं पुलिस वाले कि क्या अमरूद खाने से किसी की मौत हो सकती है। तो अब मनीष को अरेस्ट कर लिया जाता है और जो लाश थी उसको पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है। मनीष से सख्ती से पूछताछ की जाती है, उसको हिरासत में लिया जाता है और दो तीन दिन के बाद उसका पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी उसकी आ जाती है लाश की। तो यहाँ पर पता चलता है कि उसका दम घोटकर उसको मारा गया है, यानी कि दम घुटने से उसकी मौत हुई है। तो अब पुलिस वाले मनीष को हिरासत में लेकर उससे सख्ती से पूछताछ करते हैं और जब सख्ती से पूछताछ की जाती है तो यहाँ पर राज खुलता है। मनीष सारी बात बताता है। मनीष बताता है कि जब वह छोटा था तो वह पाँचवीं में फेल हो जाता है और जब वह पाँचवीं में फेल हो जाता है तो उसका पिता बड़ा गुस्सा करता है और उसे मारता पीटता है। मारपीट सहने के बाद वह घर छोड़कर फरार हो जाता है और शहर में चला जाता है। घर छोड़ने के बाद वह तकरीबन सात साल तक घर पर नहीं आता है और सात साल बाद उसके पिता की मौत हो जाती है। तो उसके पास खबर जाती है कि तुम्हारे पिता की मौत हो गई है, लेकिन वह अपने पिता की मौत पर भी घर नहीं आता है। दोस्तों, नौ साल गुजर जाते हैं धीरे धीरे। नौ साल गुजरने के बाद अब वह अपने घर पहुंचता है। वहाँ जाकर वह अपनी माँ को देखता है। माँ उसको देखकर रोने लगती है, कहती है, बेटा तू हमसे दूर क्यों है, तू यहीं पर रहने लग। लेकिन मनीष के दिल में कुछ और था, क्योंकि वह अय्याश टाइप का आदमी था। वह वहाँ जाकर भी नौ साल के बाद अपने घर गया था और जाकर भी वह अपनी प्रॉपर्टी के लिए झगड़ा करता है अपनी माँ और अपने भाई से। झगड़ा करने के बाद वह कहता है कि मुझे प्रॉपर्टी चाहिए। उसके बाद वह वापस शहर में पहुँच जाता है और एक दो साल के बाद अब उसके भाई का देहांत हो जाता है। उसके पास खबर पहुंचती है, लेकिन वह भाई की मौत पर भी घर पर वापस नहीं आता है। सिर्फ वह प्रॉपर्टी का भूखा था, उसे परिवार से कुछ लेना देना नहीं था। अब वह इतना बड़ा हो चुका था कि वह कुछ काम धंधा शहर में कर सके। काम धंधा तो वह बचपन से ही कर रहा था, कुछ ना कुछ होटलों पर बर्तन मांजना या फिर कुछ और काम करना। अब वो कंडक्टर बन जाता है, बस पर टिकट वगैरह काटने लगता है और इसकी शादी भी हो जाती है। शादी होने के बाद इसके घर पर दुल्हन आती है, लेकिन दोस्तों ये अपनी दुल्हन से लड़ बैठता है और दोनों के बीच में जब झगड़ा होता है तो पत्नी इसकी इससे अलग हो जाती है। जब इसकी पत्नी इससे अलग हो जाती है तो बहुत दिन गुजर जाते हैं। ये अपने यार दोस्तों से बातें करता है कि यार अब तो मन भी नहीं लगता, किस तरह से ज़िंदगी को गुजारूं। तो इसके यार दोस्त इसको तरकीब बताते हैं कि शादी डॉट कॉम पर अपनी प्रोफाइल बनाकर छोड़ दे, कोई ना कोई तुझे पसंद कर लेगा। तो दोस्तों यहाँ पर ये शादी डॉट कॉम पर प्रोफाइल बनाता है और उसमें अपना ऑक्यूपेशन यानी कि पेशा लिखता है कि वह प्रॉपर्टी डीलर है। इस तरह की प्रोफाइल बनाकर वह शादी डॉट कॉम पर छोड़ देता है और अब इंतज़ार करने लगता है कि किसी तरह से उसकी शादी हो जाए। इधर निशा नाम की एक महिला होती है जो कि एस डी एम है, इक्यावन साल उसकी उम्र है। इसकी भी अभी तक शादी नहीं हुई थी, ये अपनी बहनों के पास रह रही थी। तो इसको भी लगता है कि अब इसको शादी कर लेनी चाहिए, अपना घर बसा लेना चाहिए। तो यह भी एक प्रोफाइल बनाती है और प्रोफाइल इन दोनों की मैच कर जाती हैं। और फिर निशा अब इस मनीष शर्मा से बातचीत करने लगती है। इन दोनों की बातें पक्की हो जाती हैं और इन दोनों को एक दूसरे की इन दोनों की शादी हो जाती है। शादी होने के बाद अब जल्दी ही निशा को पता लग जाता है कि जिससे मैंने शादी की है यह कोई प्रॉपर्टी डीलर नहीं है, यह तो बस ऐसे ही आवारा घूमता है, शराब वगैरह पीता है और यह तो कंडक्टर है। दोस्तों यह बात जैसे ही निशा को पता लगती है तो वह बहुत ज़्यादा झगड़ा करती है और जैसे ही झगड़ा होता है तो दोनों के बीच में मनमुटाव भी हो जाता है। और जो मनीष था वह अय्याश टाइप का आदमी था, शराब वगैरह पिया करता, जुआ खेला करता और कंडक्टर वह था ही था।
तो अब यहाँ पर पत्नी को लगता है कि चलो शादी तो हो गई, अब झगड़ा करने से फ़ायदा क्या, क्योंकि निशा एसडीएम थी, समझदार थी। वह सोचती है कि क्यों ना इसका कोई बिजनेस व्यापार चलवा दिया जाए। तो वह पाँच लाख रुपए देती है और कहती है अपने पति मनीष से कि तुम ऐसा करो, चलो तुमने जो भी किया मेरे साथ जो किया, अब तुम ऐसा करो कोई बिजनेस स्टार्ट कर लो, पाँच लाख रुपए मैं देती हूँ। मनीष बड़ा खुश होता है और हंस करके उससे पैसे ले लेता है। लेकिन दोस्तों, चोर चोरी से जाए लेकिन हेरा फेरी से ना जाए, यह कहावत बहुत प्रसिद्ध है। वह कहाँ सुधरने वाला था? वह उन साढ़े पाँच लाख रुपयों को वह दारू में, सट्टे में, जुए में, इनमें ही उड़ा देता है। सारे पैसे खत्म हो जाते हैं। इधर पत्नी उससे कहती है कि कोई बिजनेस स्टार्ट किया? वह कहता है कोई बिजनेस स्टार्ट नहीं किया, पैसे भी मेरे पास नहीं है और पैसे दे दो। अब इनके बीच में फिर से झगड़ा होता है। दोस्तों, इनके बीच में झगड़ा चल ही रहा था। अब वह एक और कबाड़ा कर बैठता है, जो मनीष होता है, एक विधवा के प्रेम प्रसंग में फंस जाता है। विधवा से बात करने लगता है, उसको पैसे दिया करता है और उसके पास ही ज़्यादातर समय गुजारा करता है। एक दिन निशा को उसके फ़ोन में पता लग जाता है, उन दोनों की चैटिंग में पढ़ लेती है। अब निशा को लगता है कि यह जो मेरा पति है, यह तो मुझे सरासर धोखा दे रहा है, इसको मेरे प्रति कोई हमदर्दी है ही नहीं। क्योंकि मनीष खूब खूब पैसे खर्च किया करता, क्योंकि उसकी पत्नी एसडीएम जो थी और वह बिल्कुल भी अपनी पत्नी की तरफ सोच नहीं रहा था, फुल अय्यासी मौज मस्ती कर रहा था। दोस्तों, अब जो निशा होती है वह अपनी नॉमिनी अपनी बहनों को बना देती है और इस बात की खबर मनीष को लग जाती है, क्योंकि निशा को पता था कि उसका पति तो शराबी है, उसको नॉमिनी बनाने से फ़ायदा क्या है, तो अपनी बहनों को नॉमिनी बनाती है। और फिर यहाँ पर पति को बड़ा गुस्सा आता है और पति अपनी पत्नी निशा से झगड़ा करने लगता है कि तुमने अपनी बहनों को नॉमिनी क्यों बनाया। और फिर क्या होता है दोस्तों, रात का समय था, रात को जो पत्नी निशा होती है वह उससे रूठ जाती है। फिर मनीष के दिमाग में न जाने क्या आता है, वह उससे प्यार से बात करता है और उसको मनाता है, उसके साथ रात को संबंध बनाता है। और जब वह सो जाती है तो उसके तकिए से ही उसका, उसके मुंह पर रखकर उसका दम घोटकर उसके प्राण पखेरु निकाल देता है, यानी कि उसकी हत्या कर देता है। और दूसरे दिन वह कहता है कि भाई इसने अमरूद ज़्यादा खा लिए थे इसलिए इसकी मौत हो गई। तो यहाँ पर ये सारी सच्चाई वह पुलिस को बयान कर चुका था। उधर पोस्टमार्टम की रिपोर्ट जो आई थी उसमें भी पता लग गया था कि निशा की दम घुटने से मौत हुई है। पुलिस अब उसके घर जाती है, वहाँ जाकर उस तकिए को देखती है तो तकिए का कवर, बेडशीट को उसने धोया हुआ था। तो वह पूछती है पुलिस उससे कि यह किसने धोए हैं, तो यहाँ पर मनीष कहता है कि यह मैंने ही धोए हैं, जिससे कि इन पर कोई सबूत और निशान ना रह जाए। तो इस तरह से एक लड़की की, एक औरत की जान चली जाती है जो कि एसडीएम थी, और एक जो कंडक्टर, बस कंडक्टर था, उसने उसके साथ फरेब किया था। दोस्तों, इस तरह की घटनाएं भी देश और दुनिया के अंदर हो जाती हैं। जो कि पढ़ी लिखी थी, एसडीएम थी, पूर्ण विवेक था उसके अंदर, लेकिन वह ऐसे इंसान के चक्कर में फंस गई और अपनी जान से हाथ धो बैठी। तो आम लड़कियों की तो कहें ही क्या दोस्तों, जब ऐसी पढ़ी लिखी औरतें भी ऐसे चक्करों में फंस जाती हैं। तो यहाँ पर सीधी बात यही है कि थोड़ा सा सावधान रहें और सतर्क रहें, लोगों से मिलें भी तो थोड़ा सा देखें कि यह इंसान किस तरह का है। ज़िंदगी बहुत अनमोल होती है, बहुत प्यारी होती है, इसको पूरा जी कर जाएं, ना कि ऐसे चक्करों में अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करें। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको शेयर ज़रूर कर दिया करें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें, कभी किसी से धोखा ना खाएं, ना किसी को धोखा दें, ना किसी के साथ फरेब करें। जय हिंद, जय भारत।